हाई फ्रेंट्स मैं हूँ कल्पना सौगत है आपका हमारे चैनल कल्पना ओलिन वर्थ पर आज मैं आपको चावल के आटे का फेस बैक बना कर दिखाऊंगी जो आपकी स्कीन को टाइट करेगा और आपकी स्कीन को प्राइट करेगा तो आईए देखते हैं इसको बनाने का तर इस फेस बैक को बनाने के लिए हमको चाहिए चावल का आटा और शहत तो आईए अब हम इस फेस बैक को बनाते हैं अब सबसे पहले हम एक चमच चावल का आटा लेंगे और इसमें आदा चमच के करीब शहत को मिक्स करेंगे अब हम इन दोनों को अच्छे से मिला लेगे अब हमने इसको छे से मिक्स कर लिया है मिक्स करने के बाद हम इस पैक को फेस पर अपलाए करेंगे अब इस फेस पैक को हाँ अपने फेस पर अपलाए करेंगे इससे पहले में आपको बताती हूँ जैसे चावल का आटा हमने यूज किया है चावल के आटे को यूज करने से हमारे फेस पे जितने भी जहाईयां बढ़ जाती है या यहाँ पे mostly होता है कि जब age आपकी बढ़ने लगती है तो आपका यहाँ से और इस तरफ से फेस अलग से skin आपकी हो जाती है पूरे फेस पर अच्छे से हम अपने फेस पर इसको अपलाई कर लेंगे इस पेक में हमने शेहद में यूज किया है शेहद से हमारे फेस पर ग्लो आता है golden ग्लो आता है आपके फेस पर अगर शेहद भी खाली अपने फेस पर अपलाई करते हैं तो भी आपकी स्कीन अच्छे से मॉस्टराइजर हो जाती है अच्छे से आप पैक को अबलाए कर लेंगे सबसे अच्छा है आपके फेस को अगर आप इस फेस पैक को हमते में दो से तीन बार यूज करते हैं तो आपका फेस पे विंकल्स जो पढ़ने शुरू हो जाते हैं 30-35 के बाद तो वो आपके फेस पर नहीं आते आपके फेस बहुत टाइम के लिए यंग दिखता है आपका फेस 45, 40, 50 तक जाएंगे आप तब भी आपका फेस एक नेच्रल रहेगा आपके फेस पर रहेगा और आपके फेस पर एजिंग नजर नहीं आएगा अब मैंने अपलाए कर लिया है फेस बैक और उसको मैं आप 20 मिनिट टक के लिए रखो लिए और उसकी बाद मैं इसको गुण गिने पाने से दूरू अब मुझे 20 मिनिट हो चुके हैं मेरा फेस भी अल्मोंस सूँ गया है अब मैं इसको खटाऊँगी अब इसको खटाने के लिए आप चाहें तो थोड़ा सा गुलाब जल लेके अपने फेस पर मसाज करके पैक को हटा सकते हैं अब मैं थोड़ा सा गुलाब जल लूँगी अपने हाथों पर और उसके बाद मैं अपने फेस को साफ करूँगी पहले म्याहिके से मसाज करूँगी अपने फेस पर अब मैं कुंगोने पाने से अपने फेस को ढूलूँगी qи मैं अपना फेस कुंगोने पानी से ढ धोया था आप इस फेस पेक को कम से कम 2-3 बार हफदे में यूज करें आप देखेंगे आपकी स्किन टाइट होने लगेगी आपकी स्किन पहले से ज़ाधा प्राइट होने लगेगी जब भी आप इस face pack को ट्राए करें या बनाएं तो आप इसको तभी बनाए और तभी अपने face पर अपलाए करें I hope ये वीडियो आपको पतंद आया होगा आप उससे कुछ जानना चाहते हैं तो हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल रहा हो